मेरे साथ बोलिए, भारत माता की। क्यों भाई, बंगाल वालों की आवाज को क्या होगा? ऐसे बोलोगे क्या? ऐसे जाएगी ममता दी की सरकार? आवाज बुलंद होनी चाहिए। मोदी जी ने लाखों करोड़ों शरणार्थियों को नागरिकता का तोहफा दिया है। सी ए ए के विरोध करने वाले के कान तक आवाज जाए, ऐसी बुलंद आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की। मंच पर उपस्थित बंगाल bhartiya janta party के यशस्वी अध्यक्ष और सांसद श्रीमान dilip ghosh जी, खोलो तो भाई जरा, श्रीमान dilip ghosh जी, bhartiya janta party के राष्ट्रीय महामंत्री और बंगाल के प्रभारी, निकाल देना है इसको, आगे लाना है, और प्रभारी श्रीमान kailash vijayvergiya जी, मंत्री परिषद में मेरे साथी बाबुल सुप्रियो जी, मंत्री परिषद में मेरी साथी देवश्रीबेन चौधरी जी, राहुल नहीं बांधना है भाई, अरे ऐसे होगा अच्छा, राहुल सिन्हा जी, जिनके कन्वीनर रहते बयालीस में से अठारह सीटें bhartiya janta party ने विजय प्राप्त करा, ऐसे हमारे mukul roy जी, हमारे राष्ट्रीय संगठन मंत्री शिव प्रकाश जी, श्री संजय सिंह जी, स्वपन दास गुप्त जी, और आज मंच पर बैठे हुए सारे सांसद महोदय, मेरी दाहिनी ओर के मंच पर बैठे हुए प्रदेश और राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सभी सम्माननीय सदस्यगण, विधायकगण, संसद लड़े हुए मेरे सब साथीगण और आज इतनी बड़ी संख्या में आए हुए प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं पहली बार बंगाल में सार्वजनिक स्थान पर लोकसभा चुनाव के बाद रैली करने के लिए आया हूं। सबसे पहले मां काली की ये पवित्र भूमि को मैं दो हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूं। ये महान माटी को मैं प्रणाम करता हूं। जिस बंगाल की भूमि ने रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, गुरुवर रविंद्रनाथ टैगोर, राजा राम मोहन राय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी, बंकिम बाबू, श्यामा प्रसाद जी, ऐसा महान धार्मिक और सामाजिक राजकीय नेतृत्व दिया, वो बंगाल की भूमि को मैं बार बार प्रणाम करता हूं। बटुकेश्वर दत्त, सूर्य सेन, चैतन्य महाप्रभु, हरिचंद ठाकुर, गुरुचंद ठाकुर जैसे सभी समाज सुधारकों की ये भूमि को मैं प्रणाम करता हूं। और मित्रों, सबसे पहले मैं आप सभी का और आपके माध्यम से ये महान बंगाल की जनता का मैं बार बार धन्यवाद करता हूं कि आपने उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बयालीस में से अठारह सीटें देकर मोदी जी को तीन सौ पार का अंक पार करने में मदद करी। ये बंगाल की महान जनता के कारण ही मोदी जी आज दूसरी बार देश के प्रधानमंत्री पूर्ण बहुमत के साथ बने हैं। ये बंगाल की महान जनता के आशीर्वाद के कारण ही bhartiya janta party पहली बार तीन सौ सीटें प्राप्त कर सकी है। मित्रों, जब हम बंगाल के मैदान में थे, ममता दी कहती थी डिपॉजिट बचा लेना, जमानत बचा लेना। ममता दी आंकड़े देख लीजिए, अब आने वाली विधानसभा चुनाव में भी पूर्ण बहुमत के साथ bhartiya janta party की सरकार यहां बनने वाली है।
मैं आज बंगाल के भाइयों बहनों को कहने आया हूं, मैंने ढेर सारे राजनीतिक परिवर्तन देखे हैं, इसका अभ्यास किया है। मित्रों, दो हज़ार चौदह में bhartiya janta party को सिर्फ सतासी लाख वोट मिले थे, सतासी लाख इतने बड़े बंगाल में, मगर उन्नीस में आपका प्यार, आपका समर्थन, आपका आशीर्वाद, मोदी जी के नेतृत्व में bhartiya janta party को दो करोड़ तीस लाख वोट bhartiya janta party को मिले। और मैं गर्व के साथ कह सकता हूं, आज मेरे साथ अठारह बंगाल के सपूत, अठारह बंगाल की बहनें संसद में मेरे साथी ये नाते संसद के अंदर बंगाल का परिवर्तन करती है। और मुझे भरोसा है ये जो यात्रा चली है, ये यात्रा रुकने वाली नहीं है। ये यात्रा जो अठारह सीटों तक पहुंची है, विधानसभा में दो तिहाई बहुमत के साथ bhartiya janta party की सरकार बनाकर समाप्त करने वाली। क्योंकि ये यात्रा क्योंकि ये यात्रा bhartiya janta party के विकास की यात्रा नहीं है, ये यात्रा बंगाल के विकास की यात्रा है। ये यात्रा बंगाल के गरीब के शोषण के खिलाफ संघर्ष की यात्रा है। ये यात्रा बंगाल के कानून और व्यवस्था को अच्छा बनाने की यात्रा है। ये यात्रा सिंडिकेट को समाप्त करने की यात्रा है। ये यात्रा टोलबाजी समाप्त करने की यात्रा है। ये यात्रा घुसपैठ समाप्त करने की यात्रा है। और ये यात्रा मेरे करोड़ों शरणार्थी भाइयों बहनों को नागरिकता देकर सम्मान देने की यात्रा है। ये यात्रा बंगाल में दो तिहाई बहुमत के साथ समाप्त होने वाली। मित्रों, आज मैं जब यहां आया हूं तब आप सबको कहने आया हूं कि बंगाल में जब हम प्रचार करने आए थे, हमें यात्रा नहीं निकालने दी, परमिशन नहीं दी, हेलीकॉप्टर उतरने नहीं दिए, बने हुए मंच उखाड़ कर फेंक दिए, हजारों हजारों कार्यकर्ताओं पर लाठियां भांजी गई, गोलियां चलाई गई, गलत मुकदमे दायर करे गए, चालीस से ज्यादा कार्यकर्ताओं का जान चली गई। मगर ममता दी, ये सब कर कर आप हमें रोक पाई हो क्या? रोक पाई हो क्या? जितना जुर्म करना है कर दो, बंगाल की जनता अब आपको जान चुकी है। मित्रों, आज मैं यहां से आपको कहने आया हूं, आज ये रैली, आज ये प्रचंड रैली ममता दीदी के, उनकी पार्टी के, उनकी पार्टी के आश्रित गुंडों के अन्याय के खिलाफ रैली है। और मैं आज यहां से बंगाल की जनता के सामने कहने आया हूं, bhartiya janta party एक अभियान लेकर निकल रही है, आर नॉय अन्याय। आप सहमत है क्या? जोर से बोलिए, आप लोग सहमत है क्या? तो मेरे साथ बोलिए, आर नॉय, आर नॉय। मित्रों, ये बंगाल के अंदर तानाशाही ताकतों को परास्त करने की लड़ाई है। मैं आज जो अभियान यहां से शुरू हो रहा है, सभी बंगालियों को कहने आया हूं, कूच बिहार से लेकर झारग्राम तक, वर्धमान से लेकर मेदिनीपुर तक और गांव से लेकर शहर तक, ये अन्याय अब सहन नहीं करेंगे। ये नारे को लेकर घर घर जाना है, एक एक bengali भाई बहन को हमारे साथ जोड़ना है। मित्रों, ये लड़ाई बहुत कठिन लड़ाई है। भाजपा के कार्यकर्ताओं को मैं कहने आया हूं, बंगाल को मोदी जी के नेतृत्व में विकास के रास्ते पर ले जाना है तो आपको ये लड़ाई लड़नी पड़ेगी। मैं भी आपके साथ, मेरा सारा नेतृत्व आपके साथ, कंधे से कंधा मिलाकर बंगाल की गलियों में अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए आपके साथ खड़ा है। ये विचारधारा लोगों को दबाने की, ये विचारधारा अत्याचार करने की, ये विचारधारा भ्रष्टाचार करने की, ये विचारधारा अपने राजकुमार को वारिस बनाने की, ये विचारधारा बंगाल में नहीं चलेगी। कोई शहजादा बंगाल का अगला मुख्यमंत्री नहीं बनेगा। इस मिट्टी का सपूत, जमीन से निकला हुआ नेता बंगाल का अगला मुख्यमंत्री बनेगा। मित्रों मित्रों ममता दीदी ममता दीदी गांव-गांव में, गली-गली में, घर-घर में घूमती है और कहती है दीदी के बोलो। दीदी आपको क्या बोले, सब लोग समझकर चुप बैठे हैं, मगर मैं आज बंगाल की जनता को कहने आया हूं, आप चुप मत रहिए। दीदी जब कहे दीदी के बोलो तो आप कहे दीदी आर नॉय अन्याय, अब अन्याय हम सहन नहीं करेंगे। ममता दीदी को जवाब देना है। आप मुझे बताओ, भ्रष्टाचार के खिलाफ की लड़ाई में आप भाजपा के साथ हो? जोर से बोलिए, साथ हो? तो मैं बोलूंगा आर नॉय, आप बोलोगे भ्रष्टाचार। आर नॉय। टोलबाजी के खिलाफ आप भाजपा के साथ हो? तो मैं बोलूंगा आर नॉय, आप बोलोगे टोलबाजी। आर नॉय, आर नॉय। तुष्टिकरण के खिलाफ आप भाजपा के साथ हो? जोर से बोलो हो? तो मैं बोलूंगा आर नॉय, आप बोलोगे तुष्टिकरण। आर नॉय। घुसपैठ के खिलाफ आप भाजपा के साथ हो? तो मैं बोलूंगा आर नॉय, आप बोलोगे घुसपैठ, मैं बोलूंगा आर नॉय, आर नॉय। परिवारवाद के खिलाफ, अपने शाहजादे को बंगाल के वारिस बनाने के खिलाफ आप हो क्या? जोर से बोलो हो क्या? तो मैं बोलूंगा आर नॉय, आप बोलोगे परिवारवाद। आर नॉय, आर नॉय। इस सिंडिकेट के खिलाफ आप आप लोग हो क्या? तो मेरे साथ नारा लगाओ, आर नॉय, आर नॉय। ये बेरोजगारी के खिलाफ आप लोग हो, हो ना? तो मैं बोलूंगा आर नॉय, मेरे साथ बोले आर नॉय, आर नॉय। ये हिंसा जो हो रही है, बम धमाके हो रहे हैं, इसके खिलाफ आप हो? जोर से बोलिए है आप? तो मैं बोलूंगा आर नॉय, आप मेरे साथ नारा लगाएंगे हिंसा के खिलाफ, आर नॉय, आर नॉय। ये आतंकवाद जो चल रहा है इसके खिलाफ आप हो, हो? तो मैं बोल नारा बुलाता हूं, आर नॉय, आर नॉय। मित्रों, ये आर नॉय अन्याय का नारा बंगाल में सरकार पलटने का नारा है, बंगाल को विकास के रास्ते पर ले जाने का नारा है। मित्रों, मोदी जी की सरकार बनी, सरकार विकास के रास्ते पर, गरीबों के कल्याण के रास्ते पर पांच साल चली। इस बार सरकार बनने के बाद मोदी जी ने विकास के साथ साथ देश की सुरक्षा और देश के सम्मान के साथ जुड़े ढेर सारे मसले हाथ में लिए। बंगाल वालों, ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी की धरती है जिन्होंने तीन सौ सत्तर के लिए अपना बलिदान कश्मीर की भूमि पर दिया था। आप लोग चाहते हैं या नहीं कि कश्मीर हमारा अभिन्न अंग बने? बताइए भाई, चाहते हैं ना? चाहते हैं ना? तो कोई तीन सौ सत्तर हटाता नहीं था। मोदी जी ने आपकी कृपा से तीन सौ सीटें मिली। पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को संसद में धारा तीन सौ सत्तर को समाप्त कर दिया। और मित्रों और मित्रों श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जो सपना देखा था, एक देश में दो विधान, दो निशान, दो प्रधान नहीं होंगे, वो स्वप्न मोदी जी ने पूरा किया। आप मुझे बताओ, धारा तीन सौ सत्तर हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी? हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी? ये ममता दीदी ने संसद में धारा तीन सौ सत्तर हटाने का विरोध किया। इस काम के लिए ममता जी को माफ कर सकते हो आप? कर सकते हो आप? मित्रों, अयोध्या में जहां प्रभु श्री राम का जन्म हुआ, वहां पर एक भव्य मंदिर बनाने के लिए पांच सौ साल से हम लड़ाई लड़ रहे थे, पांच सौ साल। मेरे साथ बोलिए, भारत माता की, भारत माता की। आपकी कृपा हो गई, बंगाल की जनता का आशीर्वाद मिला, मोदी जी को तीन सौ सीटें मिली। मोदी जी ने अभी भव्य राम मंदिर बनाने के लिए राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र की घोषणा कर कर राम मंदिर को आगे बढ़ाने का काम किया है।
मेरे साथ बोलिए, मेरे साथ बोलिए, जय श्री राम, जय जय श्री राम। मित्रों, सत्तर सत्तर साल से एक कांग्रेस पार्टी, सपा, बसपा, ममता राम मंदिर बनने के बीच में रोड़ा बने थे। आपने मोदी जी को ताकत दी। मैं आपको बताकर जाता हूं, कुछ ही महीनों में आसमान को छूने वाला भव्य राम मंदिर अयोध्या में बनने वाला है। मित्रों, माताओं, भाइयों, बहनों, हम थोड़ा आगे आते हैं। एक समस्या बंगाल के और बंगालियों के लाखों करोड़ों भाइयों के लिए बड़ी समस्या बनी हुई थी। वो समस्या थी शरणार्थियों को नागरिकता नहीं मिलती थी, शरणार्थियों को नागरिकता नहीं। mamata banerjee जब विपक्ष में थी, उन्होंने खुद ये मुद्दा उठाया था, संसद नहीं चलने दी थी। सत्ता आ गई, वोट बैंक के तुष्टिकरण की राजनीति शुरू हो गई। और जब मोदी जी सी ए ए लेकर आए, ये कांग्रेस, कम्युनिस्ट, ममता सारे विरोध में खड़े हो गए। इस देश में वो माइनॉरिटी को डराते हैं कि माइनॉरिटी की नागरिकता चली जाएगी, मुसलमान भाइयों बहनों की नागरिकता चली जाएगी। ये बंगाल की कलकत्ता की धरती पर से मैं कलकत्ता के सभी, बंगाल के सभी माइनॉरिटी के भाइयों बहनों को कहने आया हूं, सी ए ए से आपकी नागरिकता कभी जाने वाली नहीं है। सी ए ए नागरिकता देने का कानून है, नागरिकता लेने का कानून नहीं। मगर मगर हमारे करोड़ों करोड़ों भाई जो पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई यहां आए हैं, वहां से प्रताड़ित होकर आए हैं, अपना जान माल गवा कर आए हैं, महिलाओं की इज्जत लूट ली गई, मंदिर तोड़े गए, गुरुद्वारे तोड़े गए, उनको वहां से भगाया गया, धर्म परिवर्तन कराया गया। सत्तर साल से यहां रह रहे हैं, उनके पास नागरिकता नहीं। मुझे बताओ, उनको नागरिकता देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? जोर से बोलो, देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? और जोर से बोलो, देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? मोदी जी सी ए ए लेकर आए, लाखों करोड़ों बंगालियों को नागरिकता मिलती है, ममता दीदी ने इसका विरोध किया। बंगाल के अंदर दंगे करा दिए, ट्रेनें जला दी, रेलवे स्टेशन जला दिया। मैं ममता दीदी को पूछना चाहता हूं, ममता दीदी, ये मेरे नाम शूद्र और मतुआ परिवार के दलित भाइयों ने आपका क्या बिगाड़ा है, क्या बिगाड़ा है? हम उनको नागरिकता देना चाहते हैं, आप क्यों विरोध कर रही हो? क्यों आपको ये अपने नहीं लगते हैं? आपको घुसपैठिए ही अपने लगते हैं। आपको जो लगे वो लगे। मैं बताने आया हूं, सत्तर साल से जो शरणार्थी भाई यहां आए हैं, हम उनको नागरिकता देकर रहेंगे, उनको सम्मान देकर रहेंगे। भाइयों बहनों, शरणार्थियों को डराया जा रहा है, आपको कागजात देने पड़ेंगे, आपका रहने का यहां से अधिकार छीन लिया जाएगा, आपको ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, पुलिस स्टेशन जाइए, पटवारी के पास जाइए। मैं आपको कहता हूं, कहीं ना जाइए। हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई, सारे लोग जो यहां आए हैं, bhartiya janta party की केंद्र सरकार वो सबको नागरिकता देने वाली है। ममता दीदी हमें रोक नहीं सकती, कितना भी करो आप हमें रोक नहीं सकते हो ममता दीदी। जब आप सी ए ए का विरोध कर रहे हो, आप गुरुचंद ठाकुर, हरिचंद ठाकुर, पंचानंद बर्मन जैसे व्यक्तियों का अभियान का विरोध कर रही हो। आप महात्मा गांधी, सरदार पटेल और मौलाना आजाद के वादे का विरोध कर रही हो। मैं आपको कहने आया हूं कि सत्तर सालों से प्रताड़ित लोग, सत्तर सालों से प्रताड़ित लोग अपने ही देश में परदेशी बनकर बैठे हैं, उनको नागरिकता देनी चाहिए। मित्रों, मैं आज आपको बताना चाहता हूं, ये कितना भी विरोध करे, हम नागरिकता देकर रहेंगे। मित्रों, देश की संसद के बनाए हुए कानून का ममता दीदी विरोध कर रही है। उनको जानना चाहिए कि आप रविंद्रनाथ ठाकुर की प्रेरणा का विरोध कर रही है, बोरोमा के त्याग का विरोध कर रही है, गांधी जी के विचार का विरोध कर रही है और डॉक्टर आंबेडकर के संविधान का विरोध कर रही है। आप कितना भी जोर लगा दो, हम इस शरणार्थी भाइयों बहनों को गले भी लगाएंगे, नागरिक भी बनाएंगे और सम्मान भी देंगे। मित्रों, ममता दीदी के शासन में बंगाल बहुत पिछड़ गया है। मैं आंकड़ों में जाना नहीं चाहता, मगर विकास की तालिका में सभी राज्यों में बंगाल बीसवें स्थान पर है। हर पांचवा व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे है। राज्य में सत्तर प्रतिशत किसान कर्ज में डूबा हुआ है। मोदी जी पी एम किसान के माध्यम से छह हजार रुपया किसान को देना चाहते हैं, वो पहुंचने नहीं देती है। अरे दीदी, बैर है तो भाजपा से निकालो, गरीब किसानों को आप क्यों परेशान कर रही हो? आज बंगाल के सर पर तीन लाख पचहत्तर हजार करोड़ का ऋण है। कम्युनिस्ट एक करोड़ बयानवे लाख छोड़कर गए थे, ममता दी ने तीन लाख पचहत्तर हजार करोड़ बना दिया है। जन्म लेते ही चालीस हजार रुपए का ऋण बंगाल के बच्चे के सर पर आता है। एफ डी आई दो प्रतिशत से नीचे है। विद्युत की खपत देश की एवरेज से तीस प्रतिशत नीचे है। तालाबंदियों में अस्सी प्रतिशत कारखाने देश के बंगाल में बंद हुए हैं और औद्योगिक विवाद में, डिस्प्यूट में भी चौरासी परसेंट समय देश का यही गया है। बंगाल सोनार बांग्ला ममता जी के नेतृत्व में नहीं बनता। आप bhartiya janta party के हाथ में बंगाल की कमान दे दो, पांच साल में हम सोनार बांग्ला बनाकर आपको दिखाएंगे, सोनार बांग्ला बनाकर दिखाएंगे। मित्रों, कानून और व्यवस्था की परिस्थिति में मुझे कुछ कहना नहीं है। बम धमाके, टोलबाजी, भ्रष्टाचार, लूट, गुंडागर्दी, ट्रेनें जलाना, ये बंगाल को तबाह कर कर रख दिया है। bhartiya janta party ही इसका रास्ता निकाल सकती है। मैं आपको गारंटी देने आया हूं, ये टोलबाजी जो करते हैं, सिंडिकेट चलाते हैं, वार्ड से लेकर शाहजादे तक, आप भाजपा की सरकार बनाओ, एक एक को चुन चुन कर जेल की सलाखों के पीछे डालने का काम है bhartiya janta party करेगी। हम किसी को नहीं बख्शेंगे। जो जनता को परेशान करते हैं उनको सीधा करना भाजपा को ढंग से आता है। आपका समर्थन चाहिए। मित्रों, दुर्गा पूजा के लिए कोर्ट का सहारा लेना पड़ता है। विजयादशमी हम मना नहीं सकते, रामनवमी हम मना नहीं सकते, स्कूलों में सरस्वती पूजा बंद करा दी गई है और भ्रष्टाचार भतीजे से लेकर सरपंच तक भ्रष्टाचार ही भ्रष्टाचार फैला है। मित्रों, इस शासन को बदलना पड़ेगा। नरेंद्र मोदी जी ने पांच साल में बंगाल को तीन लाख उनसठ हजार करोड़ रुपया दिया है। कांग्रेस पार्टी के शासन में एक लाख बत्तीस हजार करोड़ मिलता था, मोदी जी ने तीन लाख उनसठ हजार करोड़ रुपया भेजा है। इसके अलावे ग्राम ज्योति योजना के चार हजार करोड़, आवास योजना के सोलह हजार करोड़, शहरी आवास योजना के सत्रह सौ करोड़, नेशनल हाईवे के लिए दस हजार करोड़, कलकत्ता मेट्रो के लिए बारह हजार पांच सौ करोड़ और उनसठ हजार करोड़ दिया है। मगर ये सारा पैसा ममता दीदी के पार्टी के कार्यकर्ताओं के ही भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ता है। मित्रों, भ्रष्टाचार की भेंट। मोदी जी अकेले मोदी जी अकेले बंगाल का विकास नहीं कर सकते। ममता दीदी की सरकार मोदी जी को बंगाल का विकास करने नहीं दे रही। मैं आपको कहने आया हूं, आपने दो दशक तक कम्युनिस्टों को मौका दिया या नहीं दिया? बताओ भाई, दिया या नहीं दिया? ममता दीदी को दस साल दिया या नहीं दिया? दोनों ने विकास किया क्या? जरा जोर से बोलो, किया? आप एक पांच साल bhartiya janta party और नरेंद्र मोदी जी को दे दो, हम पांच साल में बंगाल को सोनार बांग्ला बनाएंगे। मित्रों, सोनार बांग्ला बनाएंगे। मित्रों, आज हमने जो अभियान आज हमने जो अभियान लॉन्च किया है, आर नौ अन्याय, मैं आज बंगाल की जनता को अपील करने आया हूं, ये अभियान के साथ जुड़िए और बंगाल को ये जुल्मी शासन से मुक्त कराइए। आप में से कितने लोगों के पास मोबाइल है? जरा हाथ ऊपर करो भाई। कितने लोगों के पास है? सभी लोग अपना अपना मोबाइल निकालो जरा। मंच पर भी सभी लोग निकालो मोबाइल, निकालो मोबाइल, हाथ ऊपर करके दिखाओ मुझे। निकाला सबने? डायल मोड पर ले लीजिए इसको। मैं एक नंबर बोलता हूं, दो बार बोलूंगा, वो नंबर दबाने से आर नौ अन्याय अभियान के साथ आप जुड़ जाओगे। बोलू नंबर? बोलो। मगर सिर्फ आपका नंबर नहीं चाहिए, आपके माता का, पिता का, बहन का, बहनोई का, भाई का, भाभी का, चाचा का, चाची का, फूफा का, फूफी का, दोस्त का, दोस्त की पत्नी का, सबको ये नंबर दबवाना है। दबाएंगे? ये नंबर ही शरणार्थियों को नागरिकता देगा, ये नंबर ही भ्रष्टाचार और आतंक से आपको मुक्त दिलाएगा, और ये नंबर ही यहां पर फिर से एक बार गुरुवर टैगोर की कल्पना का सोनार बांग्ला बनाएगा। तो मैं बोलूं नंबर? जोर से बोलूं? तो मैं बोलता हूं, अंग्रेजी में बोलता हूं, बाद में हिंदी में बोलूंगा। Nine seven Two seven two nine four two nine four. फिर से बोलता हूं, nine seven two seven two nine four two nine four. मैं आज बंगाल की जनता को अपील करता हूं, इस नंबर पर आप एक मिस कॉल दीजिए। बंगाल में जो चेतना की लहर उठेगी, इस सरकार को उखाड़ कर फेंक देंगी और यहां पर भी एक बहुत सुंदर कमल खिलेगा जिस पर बैठकर मां लक्ष्मी बंगाल को सोनार बांग्ला बनाने के लिए आएगी। मित्रों, मेरे साथ एक बार जोर से दोनों हाथ उठाकर नारा लगाइए। गगन भेदी नारा भारत माता की जय का लगना चाहिए। मेरे साथ उठाइए हाथ, दोनों हाथ उठाइए, दूर तक, पीछे तक, मीनार तक हाथ उठाइए सभी लोग और जोर से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे।
भारत माता की, भारत माता की। bhartiya janta party जिंदाबाद, बीजेपी जिंदाबाद।